Davisson and Germer experiment बहुत ही सिंपल सी चीज़ है। देखो इससे पहली बात ये इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि इससे कंफर्म हुआ था हमारे पास wave nature of matter. Matter में हमने क्या चीज़ का इस्तेमाल किया, इलेक्ट्रॉन का। क्यों किया, क्योंकि हमारे पास जो वेवलेंथ आती है वो आती है एच अपॉन पी। अब एच की वैल्यू होती है टेन रेज टू पावर कितना, माइनस थर्टी फोर, इस तरीके के ऑर्डर की चीज़ आती है। तो यहाँ पे मोमेंटम भी बहुत कम होना चाहिए, तभी ये मेजरेबल वेवलेंथ कुछ हमें देखने को मिलेगी। तो इसलिए इलेक्ट्रॉन को चूज़ किया गया। हमारे पास यहाँ पर एक इस तरीके से इलेक्ट्रॉन बीम होती है। अब इलेक्ट्रॉन बीम में यहाँ पे देखो इसको बहुत तेज़ गर्म करते हैं तो थर्मायनिक एमिशन होता है, इलेक्ट्रॉन वहाँ से मेटल से अलग हो जाते हैं। अब मेटल से तो अलग हो गए, वो इधर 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 कहीं भी जा सकते हैं, या फिर हो सकता है उनके पास वेलोसिटी बहुत कम है तो वो कहीं ना जा पाएँ। इसीलिए हमें उसको एक्सेलरेट करना पड़ेगा। हम यहाँ पे इस तरीके से इलेक्ट्रिक फील्ड लगाते हैं। यहाँ पे देखो इसमें बैटरी लगा दी ना इस जगह पे, इस बैटरी से तो इसको गर्म किया, ये दूसरी बैटरी लगा दी हमने यहाँ पर, ताकि हमारे पास इस जगह पे इस जगह पे पोटेंशियल डिफरेंस आता है, इलेक्ट्रॉन यहाँ से इस तरफ खींचेगा, एक्सेलरेट होगा तो उसके पास कितनी काइनेटिक एनर्जी आ जाएगी। मान लो हमने यहाँ पर 54 वोल्ट लगाया हुआ है तो उसकी काइनेटिक एनर्जी हो जाएगी 54 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, यहाँ पर इस तरफ एनर्जी आ जाती है। उस एनर्जी के करस्पॉन्डिंग आप कुछ वेवलेंथ की वैल्यू निकाल सकते हो, और वो वेवलेंथ ऐसी होती है कि अब उसको ऑब्जर्व कैसे किया जाए, तो हमारे पास निकल का स्ट्रक्चर जब आप पढ़ते हो तो हमारे पास एक्सरे से उसका डिफ्रैक्शन पैटर्न एक्सरे वेव का आप चेक करते हो तो आपको जो वैल्यूज़ देखने को मिलती हैं, इलेक्ट्रॉन की वेवलेंथ भी उसी एक्सरे के ऑर्डर की आती है, तो इलेक्ट्रॉन बीम के साथ भी आपको सेम डिफ्रैक्शन पैटर्न देखने को मिलता है। इसमें देखो हमारे पास एक मूवेबल कलेक्टर है, तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन आ रहे थे, अगर पार्टिकल नेचर होता तो इलेक्ट्रॉन इधर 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 सभी जगह बराबर तरीके से जाते या कुछ इस तरीके का हमें ग्राफ देखने को मिलता, करेक्ट। तो पार्टिकल में मान लो आप यहाँ से बहुत सारी बॉल्स को फेंक रहे हो तो वो किधर टकरा करके जाएंगी, वो एक पार्टिकल नेचर से अलग तरीके का ग्राफ आता। वेव में क्या होता है, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन सॉरी निकल में इस तरीके से आपके पास कुछ लैटिस होगा, तो यहाँ से टकराएगी वेव और फिर उसका कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस और इस तरह की चीज़ें हो सकती हैं, बेसिकली डिफ्रैक्शन पैटर्न बोला जाता है। तो इस एक पर्टिकुलर एंगल पे हमें मैक्सिमा देखने को मिलता है। तो उस मैक्सिमा की कुछ कंडीशन थी, क्या थी कि पहली बात ये जो एक्सेलरेटिंग पोटेंशियल था वो 54 वोल्ट होगा और ये जो थीटा था वो 50 डिग्रीज पर हमें एक मैक्सिमा यानी पीक देखने को मिलती है। तो यहाँ से हम बोल देते हैं कि भाई इलेक्ट्रॉन बीम जो है वो एक्सरे वेव की तरह काम कर रही है, मैटर का वेव नेचर इस तरीके से कंफर्म किया गया। तो इसी चीज़ के लिए हमारे पास ये डेविसन को नोबेल प्राइज़ भी मिला है ना, थॉम्सन के साथ में, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर एक और चीज़ जो आपसे पूछी जा सकती है कि भाई हमारे पास जो वेवलेंथ निकल के आती है इलेक्ट्रॉन की इस एक्सपेरिमेंट में, उसकी जो वैल्यू थी वो थी point one six five nanometre, और जो हमारे पास डी ब्रॉय वेवलेंथ आती है वो भी आ जाती है point one six seven nanometre. अगर हम कैलकुलेशन करें एनर्जी वाइज तो ये निकल के आती है, एक्सपेरिमेंट के हिसाब से हमें ये देखने को मिला, तो दोनों मैच हो जाती हैं, तो इस तरीके से चीज़ कंफर्म हो जाती है। इसीलिए ये Davisson and Germer experiment हमारे लिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, थ्योरेटिकल क्वेश्चंस यहाँ से आ सकते हैं।
ये जो छोटा सा वीडियो आपने देखा एक्चुअली एक छोटा सा पार्ट है एक छोटे से प्यारे से क्रैश कोर्स का, जिसमें हमने इलेवंथ और ट्वेल्थ की पूरी की पूरी थ्योरी और बहुत सारे कंसेप्चुअल क्वेश्चंस, बहुत सारे इंपॉर्टेंट प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस, सब कुछ कवर कर लिया गया है। चालीस वीडियो है JEE मेन के, चालीस वीडियो है JEE एडवांस के, सब कुछ आपको मिल जाता है JEE Month में। Link is in the description, उसको ज़रूर चेकआउट करो। साथ में कलरफुल हैंडमेड पीडीएफ जो बहुत अच्छी रहेंगे आपको रिवीजन के लिए, लास्ट मिनट रिवीजन के लिए। सारे के सारे नोट्स एब्सोल्युटली फ्री हैं। जी हाँ, कोई भी उसके लिए आपको पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं है। Link is in the description, colourful handmade notes हैं, डाउनलोड करो। और मेरे Vlogging Channel को भी सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं जा रहा हूँ एक पैन इंडिया रोड ट्रिप पे व्लॉग बनाऊंगा। Link is in the description. Please हम मिलेंगे अब कोर्स में या फिर व्लॉग में, that you decide. Bye bye, see you tomorrow.